थोड़ा सा लिमिट मात्रा में पी रहे हो तो वो औषधि कितना काम कर रही है, और इधर ज़्यादा पी रहे हो तो आपको अंदर से खोखला कर रही है। ओके, तो इसलिए कहा जाता है कि ये इनो ज़्यादा पीने से मौत के घाट भी उतार सकता है। ओके, इनो को पीने की ज़रूरत क्या पड़ती है, पहला रीजन। दूसरा कारण जो होगा, इनो पीते हैं तो हमारे बॉडी में, यानी कि जब पीते हैं तो हमारे शरीर में जाता है तो वो कार्य कैसे करता है। ओके, तीसरा कारण ये होता है कि जब इनो को हम जल में डालते हैं, ओके, जल में डालते हैं तो उसमें एक अजीब सा रिएक्शन होता है और एक अजीब सी गैस निकलती है। वो कौन सी गैस होती है और वो क्यों निकलती है? ओके गाइस, और इनो पीने से हमको खतरा क्या होता है, इसके बारे में आज तीन चार टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे, तो बने रहिए हमारे इस video में लास्ट तक। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। देखिए गाइस, आज की टॉपिक जो है वो सिंपल सा है, इनो। इनो यानी कि जो आप पाँच छः दस रुपये का लेते हो एक छोटा सा पैकेट, उसको जल में डाल के और पी जाते हो, वही इनो के बारे में बात कर रहा हूँ। ओके, तो इनो सबसे पहले होता क्या है इनो में? इनो में एक सोडा होता है। कौन? कार्बोनेटिक सोडा होता है, मतलब कि जिसमें कार्बन की मात्रा अधिक हो, कार्बन डाइऑक्साइड गैस की ये सब चीज़ों की मात्रा अधिक हो, इसमें सोडियम भी रहता है, ये सब चीज़ें ज़्यादा रहती हैं। ओके, तो जब इनो को आप जल में डालते हो, पहले पहले टॉपिक ये समझ लेते हैं जल में डालने वाला, पीने के बाद में पहले तो उसको घोल वोल लेना पानी में डाल के, तब तो पियेंगे। तो पहले घोल वोल लेते हैं। तो घोलने के लिए जब उसको फाड़ के जल में डालते हैं, जल में डालते हैं वो कौन सा रिएक्शन करता है और कौन सी गैस निकल देता है। देखिए गाइस, जब जल में डालते हैं हम इनो को, तो इनो होता क्या है, सिंपल सी बात है, सोडा होता है। क्या होता है? सोडा, वो भी कार्बोनेटिक सोडा होता है। ओके, तो plus H two O, H two O यानी कि जल। अब ये रिएक्शन करके क्या देगा? C O two gas, C O two gas देगा, प्लस रिएक्शन करके क्या देगा, पहले इसको देख लो आप, सी ओ टू गैस देगा, वो भी निकलेगी, प्लस जल को क्या क्या कर देगा, क्या करेगा, जल को साल्टी बना देगा। क्या करेगा, साल्टी बना देगा, साल्टी बना देता है। साल्टी प्लस लवणीय, आप इसको सीधा बोल सकते हैं लवणीय बना देता है। क्या? लवणीय। ओके, तो जिसमें मिनरल्स रहते हैं उसको लवणीय बोलते हैं, जैसे खनिज खनिज लवण हो गया, इन सब चीज़ों में। तो ये इसको क्या बनाता है, साल्टी। अब आप लोग इसी जल को पीते हो, साल्टी जल को पीते हो। ओके, तो निकलती क्या है, C O two carbon dioxide gas. इसीलिए बोला जाता है कि जब इनो को जल में घोलते हो, डालने के जस्ट बाद तुरंत उसको पी लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि साथ में उसकी वो गैस, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस रहती है, वही ज़्यादा आपके पेट में जाके काम करती है। ओके, तो ये तो जान गए ना रिएक्शन क्या होता है। अब बात करते हैं इसके किस चीज़ के बारे में, रिएक्शन हो गया या क्रिया लिख सकते हो, क्रिया हो गया फर्स्ट। सेकंड अब बात करते हैं ये कार्य कैसे करता है। ओके, कार्य कैसे करता है, तो कार्य आप सीधा सा सिंपल से जानते हैं, जब हम खाना खाते हैं, खाना खाते हैं तो इन गर्मियों के दिन में जानते हो अब खाना खाने का तो मन नहीं करता, पहली बात। और जो खाना खाते हैं वो सही से पचता नहीं। क्यों नहीं पचता? क्योंकि हमारे बॉडी को ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। ओके, दूसरी बात, इतनी अधिक टेम्परेचर गर्मी रहता है जिसके कारण हमारा जो अंदर का सिस्टम है वो सही से काम नहीं कर पाता। ओके, ये हो गई। अब देखिए गाइस, यहीं पे एक प्रॉब्लम होती है गैस की। किसकी? गैस की प्रॉब्लम होती है, गैस की प्रॉब्लम होती है। अब इस प्रॉब्लम में क्या होता है कि जो हम भोजन करते हैं, ओके, जो भोजन हम करते हैं तो भोजन किए तो कहाँ पे आके इकट्ठा हो स्टोर होता है? आमाशय में। आमाशय में क्या होता है? एच सी एल अम्ल होता है। अब ये एच सी एल अम्ल करता क्या है? भोजन को अम्लीय बनाता है। अम्लीय बनाता है तो भोजन को अम्लीय ये सही से बना नहीं पाता। ओके, जब ये सही से भोजन को अम्लीय नहीं बना पाता और वायरस वायरस को सबसे को सही से मार नहीं पाता। ओके, ये बात हो गई। और जब ये मान लीजिए बाई द बना लिया, बाई चांस ये बना भी लेता है, तो यहाँ पे होता है यकृत, और यहाँ पे उसको बोलते हैं पित्ताशय, पित्ताशय इसको बोलते हैं गाल ब्लेडर। ओके, तो अब यहीं पे देखिए मेन मुद्दा, मेन खेला यहीं पे होता है। यहाँ से भोजन आया, ये साल्टी मतलब अम्लीय बना दिया। अब यहाँ पे छोटी आंत इसको एक्सेप्ट करनी चाहिए थी, लेकिन ये कर नहीं रही एक्सेप्ट। अब इसका रीजन क्या होता है? क्योंकि डायरेक्ट अम्लीय भोजन छोटी आंत ले नहीं सकती, तो बात सही है, ना ही क्षारीय भोजन ले सकती है। तो यहाँ पे अम्ल को ख़त्म करने के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है? क्षार की आवश्यकता होती है। ओके, तो क्षार की आवश्यकता होती है, तो ये क्या करता है? ये पित्ताशय सही से क्षार यहाँ पे नहीं छोड़ पाता है। अभी मैं गैस की बता रहा हूँ, गैस कैसे बनती है, बदहजमी कैसे होती है, ये बता रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे ये क्या छोड़ता है, क्या छोड़ता है? क्षारीय पदार्थ, जिसको बोलते हैं पित्त। पित्त का जो क्या बोलते हैं स्वाद होता है वो कसैला होता है, क्षारीय होता है। ओके, तो यहाँ पे पित्त छोड़ता। अब एच सी एल मतलब क्षार, अम्ल प्लस क्षार, अम्ल प्लस क्षार इक्वल टू उदासीन। ओके, तो ये उदासीन हो जाता है, तो उदासीन हो जाता है। अब सेम काम बढ़िया, छोटी आंत को भोजन इससे एक्सेप्ट कर लेती है। तो यहीं पे एक चीज़ गलती होती है, या तो अम्लीय कम हुआ रहेगा या फिर क्षारीय कम हुआ रहेगा। दोनों में से अगर एक भी चीज़ कम रहती है तो ये छोटी आंत भोजन एक्सेप्ट नहीं करती, बोल देती है चल हट अभी बाहर चल, अभी आपका पूरा डेंटिंग पेंटिंग नहीं हुआ, अभी बिकने लायक तो नहीं है। ओके, तो ये डेंटिंग पेंटिंग नहीं हुआ तो फिर फिर से इसको, इसको भेज देती है अमाशय में, अमाशय में भेज देती है तो भोजन यहाँ पे पड़ा रहता है। अब जानते हो किसी चीज़ को आप कहीं भी रख दोगे तो अगर वो सड़ने लायक रहेगा, ड्राई नहीं रहेगा तो वो सड़ेगा, तो उससे कुछ गैस रिलीज होगी। ओके, तो भोजन तो जानते ही उसको रख दोगे तो सड़ने लगता है, तो यहाँ अमाशय में पड़े पड़े ये सड़ने लगेगा, सड़ेगा तो यहाँ के अमाशय ही, अमाशय के नीचे वाली परत को घाव में बनाएगा, पहली बात। दूसरी परत, दूसरी बात जो होती है, ये सड़ेगा जिसमें से कुछ ना कुछ गैस निकलेगी, जो गैस निकलेगी वो इजी मुँह के रास्ते से निकल जाती है, तभी बोलते हैं ढेकार आ रही, कच्ची ढेकार, अजीब सी। ओके, तो अब जान गए ना, ढेकार या कच्ची ढेकार अजीब सी जो है वो आती है, बदहजमी, ये, ये सब चीज़ें किसके कारण होती हैं? जब छोटी आंत भोजन को एक्सेप्ट नहीं करता, ये आमाशय में ही रह जाता है और वहाँ पे भोजन धीरे धीरे सड़ने लगता है, तब वहाँ से जो गैस निकलती है वो अजीब सी निकलती है, मुंह से बदबू भी आती है बोलने पे। ओके, अजीब सी बदबू भी आती है, ढेकार में अजीब सी बदबू आती है और जो है बदहजमी टाइप हो जाती है। तब क्या करते हो आप, सीधा जाते हो इनो खरीद के लाते हो, दस जो आठ दस रुपये का मिलता हो, एक गिलास में डालते हो और पी लेते हो। पीने के बाद में <laughs> बोलते नहीं काम करे एक मिनट में, हाँ, दो सेकंड में ऐसे कुछ कह के बोलता है, प्रचार दिखाता है यार। ओके, इनो वाला। तो वहाँ पे आप यहाँ पे जब पीते हो तो ये सीधा आता है किसमें, आमाशय में। आमाशय जो आपका भोजन है, अगर ये साल्टी नहीं हुआ रहेगा तो कर देगा, अगर अम्लीय नहीं रहेगा, एसिडिक नहीं रहेगा तो वो कर देगा। ओके, तो ये करने के बाद में फिर इसको यहाँ तक लेके आएगा, फिर इसके पास ला जाएगा, तो ये छोटी आंत देखेगी, अरे यार ये तो मस्त पीस है, बिकने लायक है, इसको ले चलो अंदर गैराज में। तो ये क्या करेगा, इस भोजन को गैराज में ठूंस देगा। गैराज में यानी कि छोटी आंत में यहाँ पे लेट नामक एंजाइम निकलते हैं, ये सब चीज़ें निकलती हैं और भोजन को पचा के काम ख़त्म कर देती हैं। तो इनो का मेन काम क्या होता है, यहाँ से आया भोजन को साल्टी नहीं हुआ साल्टी कर देगा, क्षारीय नहीं हुआ क्षारीय कर देगा और इसको भेज देगा सीधा छोटी आंत में। तब आपकी गैस की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, बदहजमी खत्म हो जाएगी। इसलिए इनो ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। ओके, तो कार्य भी समझ लिए, क्रिया भी समझ ली, और अब बात करते हैं अगर इसको ज़्यादा पीने से हमारे बॉडी को क्या नुकसान होता है। ओके गाइस, अगर आप दिन में चाहो, दिन में पाँच बार दस बार सोचो कि इनो पिए हम, तो बाबू ये जिन आपको मौत की तरफ ले जाता है। किसकी तरफ? मौत की तरफ। क्यों?
अब आपके, आपको दिमाग में आ रहा होगा क्यों, तो क्यों का रीज़न भी जान लीजिए, कारण भी जान लीजिए। क्यों इसलिए क्योंकि आप ये आर्टिफिशियल खा रहे हो, आर्टिफिशियल खा रहे हो, क्योंकि आप अपने बॉडी को उस काम को करने के लिए रोक रहे हो, फोर्स कर रहे हो। अरे यार जब मैं बाहर से दे रहा हूँ तो अंदर तो करने की क्या ज़रूरत है, आप सिर्फ बैठा रहे, इधर उधर कर बस, बाकी आप मेहनत थोड़ी कर, बैठा रहे, छोटी हाथ में भेज, इधर भेज, उधर भेज, बाकी तो इसको मैं दे रहा हूँ, इसको बनाने की क्या ज़रूरत है। तो ये आपकी बॉडी धीरे धीरे इसको एडजस्ट कर लेती है और अपना जो साल्टीय चीज़ें हैं उसको बनाना बंद कर देती है। अम्लीय चीज़ों को जैसे एच सी एल हो गया, इसको बनाना बंद कर देगी। क्षार हो गया, इसको बनाना बंद कर देगी। क्षार मतलब पित्त, ओके। जब इन सब चीज़ों को बनाना धीरे धीरे कम कर देती है, क्योंकि आपको बाहर से उसको दे रहे हो, तो वो सारा सोचेगा दिमाग, अबे यार जब बाहर से ये दे रहा है, हमेशा हमेशा मुझे बाहर से ही दे रहा है, तो मुझे बनाने की क्या ज़रूरत है यार। समझ रहे हो ना मेरी बात को। जब मुझे बना बनाया खाना मिल रहा, मिल रहा है तो मैं अपने घर पे क्यों चूल्हा फूंकूंगा, चूल्हा मतलब गैस जलाऊंगा, ओके। तो यहाँ पे बना बनाया इसको मिल रहा है तो ये खुद क्यों बना, क्यों बनाएगा, ये थोड़ा मोड़ा बना लेता, बना लेता है, बना लेगा करेगा और जो है बाकी नहीं बनाएगा। तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो जाती है, ओके। तो ये जब ये नहीं बनाएगा तो आपको ये लत लग जाएगी, लत लग जाएगी इसको पीने के लिए। जैसे कि लत लग जाएगी तड़फाया ना करो, तो ये भी लत लग जाएगी इसको पीने के लिए। किसको, इनो को, दिन में पाँच से दस बार। तब क्या करोगे आप, जब भोजन खाओगे तब भी इनो लाओ पिए, खाना खाओगे तब भी इनो लाओ पियो। तो इसलिए कभी कभार पियो इसको, कभी कभार पियो, ओके, जब आपको प्रॉब्लम हो, क्योंकि दवा है, दवा नुकसान भी करती है और दवा लाभदायक भी होती है। कोई भी चीज़ एक लिमिट से ज़्यादा हो जाती है तो वह नुकसान करती है, अगर कोई भी चीज़ लिमिट में ही रहती है तो वह लाभदायक रहती है। समझ रहे हो ना आप। जैसे दारू जानते हो, शराब, क्या आप जानते हो शराब जो होता है वो सिर्फ ऐसे ही लोग पीते हैं? अबे शराब, आ, अबे यार शराब लोग हम, आ, शराब तो हम लोग भी पीते हैं, लेकिन बस बात इतना ही है, जो शराब होता है वो यहाँ पे लोग पीते हैं ग्लास भर भर के, हम लोग थोड़ा सा लिमिट में पीते हैं। अब आप सोचोगे यार सर जी हो क्या ऐसे बोल रहे हो, पढ़ा रहे हो बता रहे हो, नहीं है भाई, जो आप दवाएं पीते हो ना उसमें भी शराब रहती है। खांसी की दवा जानते हो उसमें भी शराब रहता है, अल्कोहल रहती है, ओके। जो आपको स्प्रिट लगाता है ना सुई लगाने के लिए, उसमें भी शराब रहती है। जो नींद वाली गोली लेते हो ना उसमें भी वो रहता है, नशे की चीज़ें। तो ये सब चीज़ें होती हैं, लेकिन बस वही है, थोड़ा फॉर्मेशन करके उसको चेंज कर दिया गया है और थोड़ा उसको क्या है, इसको तो ये डायरेक्ट आपको शराब मिल रही है, आप डायरेक्ट पी रहे हो एक गिलास, डेढ़ गिलास, दो गिलास, वो थोड़ा सा लिमिट मात्रा में पी रहे हो तो वो औषधि की तरह काम कर रही है, और इधर ज़्यादा पी रहे हो तो आपको अंदर से खोखला कर रही है, ओके। तो इसलिए कहा जाता है कि ये इनो ज़्यादा पीने से मौत के घाट भी उतार सकता है, ओके गाइस। तो ये छोटी सी जानकारी आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दिया, चैनल सब्सक्राइब, दोस्तों में शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।